Team India में इन दिनों हलचल मची हुई है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने के बाद से फैंस ने सोचा होगा कि अब सब कुछ अच्छा होगा और सब सेट रहेगा, लेकिन वर्ल्ड कप जीत के साथ ही Rohit Sharma और विराट कोहली जैसे बड़े खिलाड़ियों ने संन्यास ले लिया और फिर हलचल क्या, भगदड़ ही मच गई। ट्रांजिशन का पीरियड इतना मुश्किल होगा किसी ने सोचा नहीं था, वो भी खासकर टी ट्वेंटी के फॉर्मेट में। गौतम गंभीर अब टीम इंडिया के नए कोच हैं। bcci ने उन्हें अगले चार साल की जिम्मेदारी दी है। गंभीर का काम न सिर्फ टीम के लिए बेहतर रिजल्ट निकालना है, बल्कि भविष्य की टीम भी तैयार करना है। इसमें एक बड़ा मैटर अब कप्तानी का आ रहा है। टी ट्वेंटी में Rohit Sharma ने कप्तानी छोड़ी तो सवाल हुआ कि कप्तान कौन होगा। परंपरा तो यही कहती है कि जो उप कप्तान बना हुआ है उसी को आगे का कप्तान बना दिया जाए, लेकिन परंपरा कोई नियम तो नहीं है ना। इसलिए नए कोच ने अपनी नई नीति बनाई और खबर है कि अब टी ट्वेंटी के कप्तान Suryakumar Yadav हो सकते हैं, यानी Hardik Pandya का पत्ता कट रहा है। Hardik Pandya ने वर्ल्ड कप के फाइनल में एक बेहतरीन आखिरी ओवर डाला था, लेकिन क्रिकेट के फैंस उनसे पहले से ही खफा थे और वो मुंबई इंडियंस की कप्तानी की वजह से थे। अब जब फैंस को मालूम पड़ा है कि हार्दिक टीम इंडिया के कप्तान नहीं होंगे, तब सोशल मीडिया पर हल्ला तो मचा हुआ है। लेकिन इस हल्ले के बीच एक अहम सवाल यह है कि क्या Suryakumar Yadav T twenty के एक बेहतर कप्तान साबित होंगे या नहीं। ये बात छिपी नहीं है कि पिछले दो तीन साल में टी ट्वेंटी के फॉर्मेट में Suryakumar Yadav से बेहतर बल्लेबाज भारत के लिए नहीं रहा है। दो हज़ार इक्कीस में सूर्यकुमार ने टीम इंडिया के लिए डेब्यू किया था। इसके बाद से टी ट्वेंटी में भारत के लिए सबसे ज्यादा रन उन्होंने ही बनाए हैं। अंदाजा इसी बात से भी लगा सकते हैं कि सूर्य और दूसरे नंबर पर मौजूद Rohit Sharma के बीच में करीब एक हज़ार रनों का अंतर है। लेकिन मुद्दा यह भी है कि इस दौरान सूर्य ने ही सबसे ज्यादा टी ट्वेंटी के मैच भी खेले हैं। लेकिन फिर वही कहानी, क्या सबसे ज्यादा रन बनाना ही कप्तानी के लिए बेहतर विकल्प है? सूर्य ने अभी तक सात मैच में टीम इंडिया की कप्तानी की है, इसमें पांच में टीम इंडिया को जीत भी मिल गई है। लेकिन इसके अलावा सूर्य की कप्तानी आपको कहीं नहीं दिखी है। ऐसा नहीं है कि वो बुरे कप्तान साबित होंगे, ये पक्का ही है। लेकिन सवाल वही है, कहीं ऐसा ना हो जाए कि कप्तानी के प्रेशर में सूर्य की वो बल्लेबाजी हम खो दें जो अभी देखने को मिलती है। हमने पहले भी कई बार देखा है कि कप्तानी का प्रेशर अच्छे अच्छे खिलाड़ियों की फॉर्म बिगाड़ देता है। टीम इंडिया में अगर विराट कोहली को देखें तो कप्तान बनने के बाद उनकी फॉर्म तो बढ़िया रही, लेकिन लिमिटेड ओवर में उनकी कप्तानी कैसी थी ये तो अलग ही विषय है। I P L में जडेजा को कप्तानी दी गई तो दबाव में ना वो कप्तानी कर पाए और ना ही बेहतर प्रदर्शन। इसलिए Hardik Pandya को अगर हटाना ही है तो bcci को फिर से विचार करना चाहिए कि क्या सच में Suryakumar Yadav कप्तानी मटेरियल है या फिर टी ट्वेंटी में आप ऋषभ पंत या जसप्रीत बुमराह जैसे ऑप्शन को देखना चाहेंगे। क्योंकि याद यह भी रहे कि दो हज़ार छब्बीस का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आने में वक्त लगेगा नहीं और इस बीच फिटनेस हर किसी का चैलेंज होगा, क्योंकि हार्दिक को भी यही कहकर कप्तानी से हटाया जा रहा है कि आप फिट नहीं हैं, लगातार खेलते नहीं हैं, इसलिए कप्तानी के लिए ठीक नहीं है। Suryakumar Yadav अगर टीम इंडिया के कप्तान बनते हैं तो क्या यह सही फैसला होगा या गलत? आपकी राय क्या है हमें जरूर बताइए। बाकी क्रिकेट से जुड़े बाकी वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहिए। शुक्रिया।